Palette knife क्या होता है, palette knife को palette knife क्यों कहते हैं, palette knife painting कैसे करते हैं और इसमें क्या-क्या मटेरियल इस्तेमाल में आता है।
चलिए जानते हैं इन सारे सवालों के जवाब। ये है बटर नाइफ। इससे आप टोस्ट या ब्रेड पे बटर, मक्खन स्प्रेड करते हो। सिमिलरली palette knife से आर्टिस्ट canvas पे पेंट्स स्प्रेड करते हैं, कुछ इस तरह से। अच्छा, तो ये काम पेंट ब्रश भी तो करता है, तो palette knife का इस्तेमाल क्यों करें? इसलिए कि palette knife जो है ये बहुत अच्छा टेक्सचर क्रिएट करता है। Palette knife जो है ये palette पे कलर्स ब्लेंड करने के काम आता है, इसीलिए तो इसे कहते हैं palette knife. और अगर आपने नोटिस किया होगा, palette knife का जो हैंडल है वो एंगुलर होता है। किसी नए कंस्ट्रक्शन में, अ, बिल्डिंग के वॉल पे जब सीमेंट का प्लास्टर चढ़ाते हैं तो कुछ ऐसा ही टूल इस्तेमाल करते हैं। ये palette knife भी सिमिलर है। इस एंगुलर हैंडल के वजह से आर्टिस्ट को पेंट करने में आसानी होती है। अ, उसकी उंगलियां जो है वो पेंट में ग्लाइड नहीं होती। इसके कारण most of the palette knives में ये एंगुलर हैंडल बना होता है। अच्छा, मज़े की बात ये है कि palette knife painting में palette इटसेल्फ को स्किप किया जा सकता है और आर्टिस्ट जो हैं बैकग्राउंड पेंट करते वक्त पेंट्स को डायरेक्टली canvas पे स्क्वीज आउट करते हैं, कुछ इस तरह से। इसका फ़ायदा क्या है? इससे कलर्स जो ब्लेंड होते हैं वो बहुत ही रिच टेक्सचर क्रिएट करते हैं। इसलिए palette knife painting के वक्त यूजुअली बड़े साइज के canvas पर आर्टिस्ट कलर्स पेंट्स को जो है वो डायरेक्टली canvas पे स्प्रेड करते हैं। ये देखिए कितना अच्छा रिच लुक आया है। अच्छा, अब आप जानते हैं palette knife क्या है, इसे palette knife क्यों कहते हैं। अब वन बाय वन इसका मटेरियल जानने की कोशिश करते हैं। पेंटिंग के लिए कोई सरफेस चाहिए। Most of the artist canvas का प्रयोग करते हैं। Canvas कई तरह के होते हैं, जैसे कि स्ट्रेच्ड canvas, canvas panel या canvas board. ये कई साइजेस और शेप्स में अवेलेबल हैं, जैसे कि rectangular, square, oval, circle, hexagon, triangle, flower shape और यहाँ तक कि हार्ट शेप में भी कैनवासेस अवेलेबल हैं।
जहाँ तक मुझे पता है canvas दो कलर्स में भी अवेलेबल हैं, होते हैं, वाइट कलर और ब्लैक कलर, जिसमें से वाइट कलर पॉपुलरली इस्तेमाल में आता है। अच्छा, canvas in itself is a detailed topic, इसलिए मैंने एक अलग सा वीडियो बना रखा है। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं इसका लिंक मेंशन करूँगी। बहुत से व्यूअर्स वो वाला वीडियो काफ़ी पसंद कर रहे हैं, तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि canvas डिटेल्स के लिए, basics के लिए आप वो वीडियो देखिएगा। Let's not spend more time on canvas in this video और हम आगे चलते हैं नेक्स्ट मटेरियल के तरफ। अब ये देखिए, ये ट्रायंगल canvas जो है ये खाली स्ट्रेच्ड फॉर्म में अवेलेबल है, पैनल में नहीं। और ये है वो वीडियो, देखिएगा ज़रूर। अब चलते हैं पेंट्स की तरफ। Palette knife painting के लिए एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है पेंट्स में, वो है ऑयल कलर्स। ऑयल कलर्स ये दो वेरिएंट्स में अवेलेबल होते हैं, स्टूडेंट और आर्टिस्ट। इनको मैं रेगुलर पेंट्स कहने वाली हूँ throughout this video. Oil colours creamy या फिर थिक कंसिस्टेंसी के होते हैं, बटरी होते हैं, तो they are a good option to use with palette knives. The second option is acrylic paints. Acrylic paints जो हैं वो बॉटल्स में या ट्यूब्स में अवेलेबल होते हैं। मैं रिकमेंड करूँगी कि आप बॉटल्स में के acrylic paints palette knife painting के लिए इस्तेमाल ना करें। Go for the acrylic colours which come in the form of tubes. यदि आप tube acrylic colours, regular colours इस्तेमाल करते हैं palette knife painting के लिए तो आपको थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि palette knife painting के वक्त अगर आप acrylic कलर्स इस्तेमाल करना चाहते हो then go for heavy body acrylic paints because these are specially meant to be used with palette knife. ये बहुत ही थिक कंसिस्टेंसी के आते हैं और ये ख़ास palette knife के लिए बने पेंट्स हैं। मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि रेगुलर acrylic paints ना इस्तेमाल करें, ये palette knife से ड्रूप हो जाते हैं। अगर गलत मटेरियल आप यूज़ करोगे तो आपको पेंटिंग में दिक्कत आएगी, इसीलिए करेक्ट मटेरियल इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी है।
मगर heavy body acrylic paints बहुत महँगे आते हैं। अगर पूरा सेट आपने ख़रीदना है तो वो रुपीज़ टू थाउजेंड से ज़्यादा पड़ेगा। इसलिए मैं आपको एक ट्रिक बताने वाली हूँ एज द वीडियो प्रोसीड्स, जिससे आप कम खर्चे में palette knife painting कर सकते हो। Towards the end of the video मैंने इसका एक झटपट demo दिया है, आप देखिएगा, आपके बड़े काम आएगा। चलिए अब जानते हैं थोड़ा और डिटेल में palette knives के बारे में। Palette knife का क्लासिफिकेशन जो है वो उसके हेड के शेप पे डिपेंड करता है। जैसे कि ये है डायमंड हेडेड palette knife और ये देखिए इस palette knife का जो हेड है वो राउंड है, और ये वाला देखिए इसका हेड जो है वो एंगुलर या ट्रायंगुलर शेप का है। तो ये एक क्लासिफिकेशन है। दूसरा क्लासिफिकेशन डिपेंड करता है उसके मटेरियल पे। जैसे कि जो beginners सेट है वो प्लास्टिक में अवेलेबल है और जो प्रोफेशनल सेट है वो मेटालिक मेटालिक हेड्स में अवेलेबल हैं। इसके हैंडल्स जो हैं वो वुडन होते हैं। अच्छा, आप बिलीव नहीं करोगे, ये पेंटिंग जो है मैंने एक सिंगल palette knife से बनाई है। So if you are a beginner I will recommend कि आप पहले एक ही palette knife खरीदें, ट्राई आउट करें। अगर आपको palette knife painting पसंद आता है then go for the set of palette knives. ये जो है beginners सेट कहेंगे इसको, ये सौ डेढ़ सौ का है, रीजनेबल है। ये प्रोफेशनल है, ये थोड़ा महँगा आता है मगर ये बहुत अच्छा होता है। अब बात करते हैं palette की। आप ऐसा किडनी palette इस्तेमाल कर सकते हो या फिर कोई भी palette इस्तेमाल कर सकते हो जिसमें प्लेन सरफेस हो। और अगर आपके पास नहीं है ऐसा palette तो आप घर में पड़े सॉसेस, डिशेस जो आप इस्तेमाल नहीं करते हो, जिनमें क्रैक्स हैं या प्रिंट ख़राब हो गई है, ऐसे प्लेट्स भी आप एज अ palette इस्तेमाल कर सकते हो। चलिए अब बारी है एक छोटे से demo की, जिसमें मैं आपको दिखाऊंगी कि palette knife कैसे इस्तेमाल करते हैं। और ये पेंटिंग जो है मैं एक budget पे बनाने वाली हूँ, जिसमें मेरे पास बहुत से कलर्स हैं acrylic, रेगुलर acrylic के, ये मैं इस्तेमाल करूँगी। और heavy body acrylic paint में मैं, मैं, मैं खाली एक ही शेड इस्तेमाल करूँगी जो है वाइट। देखिए, बैकग्राउंड के लिए आप केवल रेगुलर acrylic paints इस्तेमाल कर सकते हो, मगर when it comes to foreground painting, जैसे कि आपने आ, कोई फ्लावर्स बनाने हैं, तो आपको थिक acrylic paint इस्तेमाल करना पड़ेगा। ये देखिए, ये रेगुलर वाला है जो मैंने बैकग्राउंड में इस्तेमाल किया था, मगर फोरग्राउंड में ये इस्तेमाल नहीं कर सकते क्योंकि ये थिन कंसिस्टेंसी का है। ये देखिए, अगर मैं इसको palette नाइफ पे लोड करती हूँ तो ये palette नाइफ से ड्रूप हो जाता है, तो इससे फ्लावर्स, बटरफ्लाइज, बर्ड्स पेंट करना बहुत मुश्किल होता है। और ये देखिए, ये थिक है, जो heavy body acrylic paint है ना, this can be used for foreground painting. और ये पेंट जो है आपने palette नाइफ के बैक पे लोड करना है और फिर इसे इस तरह से canvas पे प्लेस करके टुवर्ड्स द सेंटर पुल करना है। इस तरह से आपने फ्लावर्स के जो पेटल्स हैं वो पेंट करने हैं। देखिए कितना सुंदर थ्री डी फ्लावर बन के आया है। मगर ये तो के, केवल वाइट फ्लावर बनाना, अगर मुझे कलरफुल फ्लावर्स बनाने हैं तो, और मेरे पास सारे कलर्स नहीं हैं available heavy body acrylic paints के, तो क्या करेंगे, जो रेगुलर acrylic paints हैं इनका इस्तेमाल करेंगे। ये देखिए इस तरह से, और बन गया हमारा एक nice double coloured three D flower. और यदि आप single tube heavy body acrylic paint की अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं, अगर आपको लगता है कि ये महंगा है, तो इसका एक चीपर ऑप्शन भी अवेलेबल है जो मैं अभी आपको बताऊंगी। Heavy body acrylic paint का सिंगल ट्यूब जो है वो आपको थ्री हंड्रेड रुपीज़ के रेंज में पड़ेगा। और अगर आप टेक्सचर वाइट खरीदते हो तो ये देखिए, ये डिब्बी केवल वन फिफ्टी रुपीज़ की है। अच्छा, ये देखिए, ये पेंटिंग, ये art work, clay art work मेरे स्टूडेंट से बनवा के लिया है मैंने। इसका जो बैकग्राउंड है ये हमने palette नाइफ से पेंट किया और इसके फोरग्राउंड में जो फ्लावर्स बने हैं, लीव्स एंड फ्लावर्स, ये हमने बनाए हैं क्ले से। तो ऐसा आप बना सकते हो टेक्सचर वाइट से आर्ट वर्क, और वो सूखने के बाद फिर आप पेंट कर सकते हो, जैसा इन छोटे पेंटिंग्स में हमने किया है। ये है एक ऑप्शन। दूसरा ऑप्शन क्या है कि आप टेक्सचर वाइट को palette पे लो और उसी में कलर्स को आप मिक्स कर लो और डायरेक्टली आप कलर्ड आर्ट वर्क बना सकते हो canvas पे। तो ऊपर से पेंट करने की आपको ज़रूरत नहीं है। दोनों भी ऑप्शंस आप इस्तेमाल कर सकते हो, whichever is suitable to you.
और देखिए क्वालिटी में कोई भी फ़र्क नहीं है। You cannot make out the difference between the flowers made by acrylic paints and texture white. अगर आपको ये वीडियो डिटेल में देखना है, ये कंप्लीट पेंटिंग मैंने कैसे बनाई, तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन मुझे कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए बताइएगा, तो मैं इसका वीडियो अपलोड कर लूँगी। ये जो वीडियो है ये palette knife basics के बारे में है ना, तो मैंने पेंटिंग जो है वो आपको डिटेल में बताई नहीं है। और अब देख लेते हैं कि ये प्लास्टिक palette knife कैसा इस्तेमाल करते हैं। आप प्लास्टिक palette knife इस्तेमाल करो या फिर मेटल palette knife इस्तेमाल करो पेंटिंग के लिए, it depends upon your liking. मगर मुझे प्रोफेशनल palette knife ज़्यादा पसंद आए जो मेटल के हैं। तो मैं सजेस्ट करूँगी कि आपके किट में एटलीस्ट एक प्रोफेशनल palette knife हो। चलिए, we are towards the end of the video. I enjoyed making it, hope you enjoyed watching it. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ एक बिग थम्स अप दीजिएगा और अगर आप नए हैं तो Subscribe कीजिएगा for such informative and interesting videos. अगर ऐसा ही वीडियो आप ब्रशेस पे देखना चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं आपके लिए ज़रूर बनाऊंगी। ये देखिए, ये है स्टेंसिल ब्रशेस। और वीडियो एंड तक देखने के लिए शुक्रिया, धन्यवाद। ये है filbert brush. Thanks a lot.